आज मैं आपके साथ केवल मैस रासी के गोचर के बारे में चानकारी शेयर कर रहा हूं जैसा कि अभी इन महिनों में देखने में आ रहा है कि मैस रासी के जातक बेहद परेशान है स्वाभाविक है कि कुछ ग्रह गोचर एसे उनके अन्यता घरों में बैठे हुए है भाओं में बैठे हुए है कि शिवाई दुख और संकट के उनके नसीब में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है अब सवार ये है कि ऐसी इस्तिती में इनसान करे तो क्या करे तो ये जो इनसान शब्द में कामे ले रहा हूँ ये मैश राशी वालों के लिए ले रहा हूँ तो मैश राशी वाले कभी भी किसी भी वक्त किसी भी बड़े हाथ से का सिकार हो सकते है प्रोपर्टी से संबंधित माता से संबंधित सुख सुविधाओं से संबंधित वो पिछले कई महिनों से वेसे ही दुख पा रहे है बेहद संकट में हैं खर्चों पर उनका कोई नियंत्रण बन ही नहीं रहा है और रिन यानि की लोन वगर है तो अब आपको क्या हम बताएं कि पीछा ही नहीं छोड़ रहे हैं यो पहले के लिये हुए रिन हैं लोन हैं वे ही उतरने का नाम नहीं ले रहे है और नए तैयार बैठे हुए हैं किसी भी समय कोई हादसा जीवन से संबंधित भी हो सकता है इसलिए मैं मैं सरासी के जातकों को आगाह करना चाहूंगा कि वे कम से कम मैं दो हजार पचीस तक किसी भी प्रकार का कोई नया कारिये प्रारम करने की कोशिश ना करे कोई जोखिम भरी बात वो श्विकार ना करे फूख फूख कर कदम रखे किसी के उपर भी विश्वास नहीं करे और अपने कर्म से कभी ना हटे साथ ही साथ में यह भी कहना चाहूंगा कि अगर आपको इन दुख और संकट से निजाद पाना है तो ध्यान रखिये कि अपने इमान को खराब ना होने दे आप भुजुर्गों की इज़्जत करे बिखारियों को रोटी खिलाए बिस्किट दे हर मंगलवार शनिवार को आप हनुमान जी के मंदिर जाकर गुड चने का भोग लगाए आप एक काम बहुत ही अच्छा बता रहा हूं कि आप हर मंगलवार को रात नो बजे बाद हनुमान चालिसा पढ़े 21 लोंग की लाल धागे में माला बनाए हनुमान जी की मूर्ती को वो पहना कराए तीन सब्ताह लगातार यह कार यह आपको करना है और हनुमान चालिसा रोजा नहीं रात नो बजे बाद में आप पढ़िएगा देखिएगा मैं ये तो नहीं कह सकता कि आपका जो दुर्भग्य है सोभग्य में बदल जाएगा लेकिन ये पकी बात है कि अगर हम शास्त्रों में बताई हुई बातों को जो हमारे भुजूर्ग बता कर गए है और जो विद्वान पुरुस कहते है उन बातों को यदि हम मानते है तो हमारे दुख और संकट में कमी आवश्य आती है हर सनिवार को आप थोड़ा सा कोईला नदी में प्रवाहित करें आजकल नदी ढूनना बड़ा मुश्किल हो रहा है तो नाली में प्रवाहित कर दें कभी भी जब आप अपने घर से बाहर निकले किसी भी काम से घर से बाहर निकले दो लोंग साबुत पूल वाली जिस पर फुला लगा हुआ हो अपने मुह में रखकर ही बाहर निकले जहां पर आपको नीम का वृक्ष दिख जाए आप उन्हें परणाम करें नमस्कार करें हो सकें तो उसे सीचने की यानि कि प्राते काल जल सीचे और साइकाल दीपक लगाए ना केवल साइकाल घीगी का दीपक लगाएं और सनिवार को सरसो के तेल का दीपक लगाएं यदि आप ऐसा कुछ कर पाते हैं तो आप मान के चलिएगा कि मई दो हजार पच्चीज तक का जो गोचर है उस पर काफी हद तक आप नियंत्रण पा सकते हैं आप अपने जो कश्ट और संकट है जो मारक है जो संकट मरने के जैसा होता है आदमी जिन्दा भी नहीं रहता है और मरता भी नहीं है मरने तुल्य जो संकट है उनमें बहुत कुछ आपके कमी आजाएगी आप थोड़ा एसा महसूस करेंगे कि हाँ कोई मुझे राहत मिली है आपको मैं फिर बता दूँ कि आप हनुमान चालिसा का पाठ कदापी ना छोड़े हनुमान जी के उठे हुए पाउं के अंगुठे का सिंदूर अवश्य ही आप लगाईएगा और फिर देखिएगा कि आपके जो अभी पिछले कुछ महिनों से दुख संकट चल रहे है उनमें बहुत कमी आजाएगी और आपको एहसास होने लग जाएगा कहीं न कहीं परमपिता परमेश्वर आपकी सुन रहा है बस ध्यान रखना किसी के बहकावे में ना आए गलत सोबत ना करे धोके देने वाले आपको बहुत मिलेंगे धोके ना खाएं रात के समय कोई डिसीजन अगले दिन के लिए ना करे जो भी डिसीजन लेने है वो दिन की रोश्णी में सूर्य की साक्षी में ही ले और अपने इमान पर रहे सच्चाई का दामन कभी ना छोड़े जै शीकिष्णी